नमस्कार दोस्तों, India में Diabetes काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है। देखा गया है कि 20 साल की उम्र के बाद हर 15 आदमियों में एक आदमी को Diabetes होएगा और Diabetes में बॉडी के अंदर शुगर जमा हो जाती है और उसके कारण बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। देखिए Diabetes में क्या होता है। तो देखिए, ये एक नॉर्मल ब्लड वेसल है, इसके अंदर से ब्लड जाता है। अगर किसी को Diabetes होए तो इन ब्लड वेसल्स के अंदर शुगर, कोलेस्ट्रॉल सब जमा हो जाती है। तो ये जैसे ऐसी ब्लड वेसल है, इसमें ये शुगर और कोलेस्ट्रॉल जमा हो गई। तो जहाँ पे ब्लड इस पूरे उसमें जाना चाहिए था, इस थोड़े से उसमें ही ब्लड जाता है। और ज़्यादा एडवांस डिजीज़ के अंदर ये पूरी की पूरी ब्लड वेसल ही शुगर से जमा हो जाती है और पूरा ब्लड सप्लाई बंद हो जाती है। तो जब ये ब्लड वेसल्स ब्लॉक होती हैं तो उससे जो उसके ऑर्गन्स होते हैं उसमें ब्लड नहीं पहुंचता है। अगर ये प्रॉब्लम हार्ट में होए, हार्ट की ब्लड वेसल्स ब्लॉक हो जाएं तो हार्ट अटैक हो सकता है। अगर ये ब्रेन में होए तो स्ट्रोक हो सकता है। लेकिन हार्ट की या ब्रेन की जो ब्लड वेसल्स हैं वो काफ़ी मोटी होती हैं, तो उनको ब्लॉक होने में टाइम लगता है। जो पेनिस की ब्लड वेसल्स हैं वो बहुत पतली होती हैं, तो थोड़ी सी भी शुगर, कोलेस्ट्रॉल जमा होने से ये बिल्कुल ही ब्लॉक हो जाती हैं, उसमें ब्लड सप्लाई बिल्कुल ही नहीं होता। तो जब पेनिस की ब्लड वेसल्स में ब्लड सप्लाई नहीं होगा तो पेनिस में हार्डनेस नहीं आएगी और उसकी वजह से पेशेंट सेक्स नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए Diabetes में जब ब्लड वेसल्स ब्लॉक होती हैं तो पेशेंट्स को erectile dysfunction की प्रॉब्लम हो जाती है। तो अगर आप डायबिटिक हैं और आपको erectile dysfunction की प्रॉब्लम है, इसका आगे ट्रीटमेंट कैसे करते हैं? मैं doctor Ashish Sabharwal, urologist, andrologist और robotic surgeon, New Delhi, India से आज आपको फुल डिटेल्स दूंगा। देखिए, सबसे पहले तो हमारे को देखना चाहिए कि पेशेंट का शुगर कंट्रोल में है कि नहीं है। अगर आप डायबिटिक हैं आपको शुगर कंट्रोल करनी चाहिए। आपका जो फास्टिंग शुगर है वो 200 से कम होना चाहिए। खाना खाने के बाद जो शुगर होता है वो भी 200 से कम होना चाहिए। सो जो खाना खाने के बाद 2 घंटे बाद जो शुगर टेस्टिंग करते हैं वो भी 200 से कम होनी चाहिए। और एक H B A one C होता है जो 3 महीने का शुगर कंट्रोल होता है, आइडियली वो भी 8 से कम होना चाहिए, तो तभी आपकी शुगर कंट्रोल होएगी। काफ़ी पेशेंट्स को जब शुगर बढ़ता है तो इरेक्शन की प्रॉब्लम शुरू होती है और शुगर जब बॉडी में कम होती है तो इरेक्शन की प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। तो इसलिए आपका शुगर कंट्रोल बहुत ज़रूरी है। शुगर कंट्रोल के साथ साथ अगर आपको ब्लड प्रेशर है या कोलेस्ट्रॉल है तो उनकी भी दवाइयाँ लेनी चाहिए ताकि कोलेस्ट्रॉल भी कंट्रोल में रहे और ब्लड प्रेशर भी कंट्रोल में रहे। ये सारी चीज़ों से फ़ायदा होता है। नेचुरली इन सब चीज़ों को कम करने के लिए एक तो पेशेंट को रेगुलरली exercise करनी चाहिए, और exercise ये भी नहीं कि नॉर्मल टहलना, running, jogging, skipping, fast aerobic exercise करनी चाहिए जिससे पेशेंट हेल्दी रहे, हार्ट बीट बढ़े, पसीना आए, उससे ब्लड सप्लाई पूरी बॉडी के ऑर्गन्स में बढ़ता है। इसके अलावा हरी सब्जियां खानी चाहिए, फ्रूट्स खाने चाहिए। इन सबसे बॉडी में ब्लड सप्लाई अच्छी रहती है, ब्लड सर्कुलेशन अच्छी रहती है, पेशेंट हेल्दी रहता है। ज़्यादा तली हुई चीज़ें खाने से, रेड मीट खाने से अनहेल्दी होता है, शुगर बढ़ती है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, उससे इरेक्शन की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है।
अल्कोहल मॉडरेशन में लेनी चाहिए, ज़्यादा अल्कोहल नहीं लेनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम है और आप कुछ कुछ दवाइयाँ ले रहे हैं, जैसे कि बीपी की दवाइयाँ या एंटी डिप्रेसेंट दवाइयाँ, तो उन सब दवाइयों की वजह से भी इरेक्शन की प्रॉब्लम हो जाती है। तो अगर आप बीपी की दवाइयाँ ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर से डिस्कस करिए कि आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम हो रही है। हो सकता है कि वो आपकी दवाई चेंज करें, उससे आपकी इरेक्शन की प्रॉब्लम ठीक हो जाए। इसके अलावा आपको साइकोलॉजिस्ट से भी बात करनी चाहिए, साइकेट्रिस्ट से, अगर आपको एंग्जाइटी हो रही है, घबराहट हो रही है, टेंशन हो रही है किसी बात की, ताकि अगर आपको टेंशन, एंग्जाइटी ये सब कम होएंगी, उससे भी इरेक्शन की प्रॉब्लम ठीक होएगी। अगर आप ये सब नेचुरल चीज़ें ट्राई कर चुके हैं और फिर भी आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम है और उसमें फ़ायदा नहीं हो रहा, तो उसके क्या ट्रीटमेंट होते हैं? देखिए, सबसे पहली चीज़ तो दवाइयाँ हैं। हमेशा हम दवाइयाँ देते हैं पेशेंट्स को। ये दवाइयाँ क्या करती हैं, जैसे मैंने आपको बताया था कि ब्लड वेसल्स ब्लॉक हो जाती हैं, उन ब्लड वेसल्स को चौड़ा करती हैं, तो उससे ब्लड सप्लाई इंक्रीज़ होती है और इरेक्शन इंप्रूव होती है। जो कॉमनली अवेलेबल दवाइयाँ हैं मार्केट में, जैसे कि सिल्डेनाफिल, टेडालाफिल, एवानाफिल, ये सब दवाइयों का एक ही काम है कि वो ब्लड वेसल्स को डायलेट करती हैं। बट डायबिटिक्स में क्या होता है, जब ब्लड वेसल बिल्कुल ही ब्लॉक हो जाती हैं तो थोड़ी बहुत डायलेशन से उनका कुछ फ़ायदा नहीं होता और इरेक्शन प्रॉब्लम ठीक नहीं होती। तो सिर्फ दवाइयाँ डायबिटिक्स में पूरा फ़ायदा नहीं देती, उनको और भी ट्रीटमेंट्स कराने पड़ते हैं। इसके अलावा जो कॉमन ट्रीटमेंट्स होते हैं वो होते हैं, एक तो इंजेक्शन थेरेपी, पेनिस में इंजेक्शन देते हैं, इससे पेनिस का ब्लड सप्लाई इंक्रीज़ होती है। इन इंजेक्शन्स को लगाने में कई लोगों को पेन होती है, कई लोगों को पूरा इरेक्शन नहीं आता और ज़्यादा लगाने से इसमें पायरोनी डिजीज़ भी हो सकता है। बट फिर भी अगर आपको दवाइयाँ काम नहीं करें तो इंजेक्शन ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा vacuum therapy होता है। vacuum therapy में क्या करते हैं कि आउटसाइड एक डिवाइस होता है, उससे वैक्यूम क्रिएट करते हैं, जिससे बॉडी का ब्लड पेनिस के अंदर आता है और उससे इरेक्शन होती है। काफ़ी लोगों को ये vacuum therapy एक अननेचुरल सिस्टम लगता है, जिसकी वजह से वो कंफर्टेबल नहीं होते और कई लोगों को इससे पेन भी होती है, तो इसलिए ये इतना पॉपुलर तरीका नहीं है ट्रीटमेंट का। इसके अलावा कई लोग shockwave therapy भी ट्राई करते हैं। देखिए, शॉकवेव एक्सपेरिमेंटल ट्रीटमेंट है और जिनको सिवियर प्रॉब्लम है उसमें ज़्यादा काम नहीं करता, बट फिर भी अगर आपको आगे सर्जरी नहीं करानी तो ये एक चीज़ है जो आप ट्राई कर सकते हैं, जिससे हो सकता है आपको फ़ायदा हो। shockwave therapy का कोई ऐसा नुकसान नहीं है, बट फ़ायदा होएगा कि नहीं वो कुछ कह नहीं सकते। अब अगर आपको Diabetes है और इरेक्शन की प्रॉब्लम है और आप सारे ट्रीटमेंट्स ट्राई कर चुके हैं, दवाइयाँ ट्राई कर चुके हैं, शुगर अपनी कंट्रोल रखी हुई है, exercise कर रहे हैं, खाना ठीक से खा रहे हैं और फिर भी आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम है, अगर आप मोटिवेटेड हैं और आप ठीक होना चाहते हैं तो इसका बेस्ट ट्रीटमेंट है penile implant surgery. Penile implant होता क्या है? देखिए, आप अगर सेक्स के टाइम पे ये फिंगर है, फिंगर को आप वेजिना में डालना चाहते हैं तो ये फिंगर डाल सकते हो। क्यों? क्योंकि अंदर एक हड्डी होती है, उस हड्डी की वजह से उंगली में हार्डनेस आती है और वो आप पेनिट्रेट कर सकते हो। अब आपकी पेनिस के अंदर अगर हम लोग ऐसी कोई हार्ड चीज़ डाल दें तो उससे क्या होएगा कि पेनिस भी हार्ड हो जाएगी और वो पेनिट्रेट कर सकती है। तो penile implant ऐसी ही चीज़ है कि वो पेनिस के अंदर एक इम्प्लांट लग जाते हैं जिससे कि पेनिस में हार्डनेस आती है और उससे आप सेक्स कर सकते हो।
तो आप जब भी पेनिट्रेट करना चाहोगे आप इम्प्लांट की वजह से पेनिट्रेट कर सकते हो और सक्सेसफुली सेक्स कर सकते हो। penile implant के फ़ायदे क्या होते हैं? देखिए, पहली बात तो ये नेचुरल इंटरकोर्स है, मतलब कि ऐसा नहीं होता कि अगर आप इम्प्लांट का सेक्स कर रहे हो तो पार्टनर को या आपको कोई पेन होएगी या कुछ एबनॉर्मेलिटी लगेगी, बिल्कुल नॉर्मली लगता है। दूसरी चीज़, penile implant रिलायबल है। काफ़ी बारी आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम हो रही है तो ऐसा होता होगा कि जब आप चाहते हैं तब इरेक्शन होती नहीं है, बाकी टाइम पे इरेक्शन होती रहती है। लेकिन इम्प्लांट के बाद रिलायबिलिटी है कि जब आप चाहेंगे तभी आप इरेक्शन आएगी और उसी टाइम आप सेक्स कर सकते हो। तीसरी चीज़, आप जितना चाहें सेक्स कर सकते हैं। काफ़ी बारी इम्प्लांट वाले पेशेंट को अर्ली डिस्चार्ज की प्रॉब्लम होती है, बट इम्प्लांट लगने के बाद उनका टाइम बढ़ जाता है। दूसरी बात, अगर टाइम बढ़ता भी नहीं है फिर भी इम्प्लांट से हार्डनेस बनी रहती है, तो सेक्स करने के बाद भी अगर डिस्चार्ज हो भी जाए और आपका पेनिस सॉफ्ट भी हो जाए फिर भी इम्प्लांट की वजह से हार्डनेस होती है, जिसकी वजह से आप सेक्स कंटिन्यू कर सकते हैं अगर आप या आपका पार्टनर चाहे। चौथी चीज़, penile implant इनविजिबल है। इनविजिबल का मतलब है कि जब पेनिस के अंदर इम्प्लांट लगा होता है तो कोई बाहर से देख के बोल नहीं सकता कि इम्प्लांट लगा हुआ है, तो आपको किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है अगर आप छुपाना चाहें तो। काफ़ी मेरे ऐसे भी पेशेंट्स हैं जिन्होंने इम्प्लांट करा के शादी कर ली है और दो तीन साल से अपनी पार्टनर को बताया नहीं है कि उनको इम्प्लांट लगा हुआ है और उनको पता भी नहीं चला है। तो डायबिटिक पेशेंट्स में जिनको सिवियर ईडी है उसमें इम्प्लांट एक बड़ा अच्छा ऑप्शन है। अगर आप penile implant सर्जरी या और किसी चीज़ के बारे में ऐसे एडवाइस देना चाहते हैं तो आप मेरे को ईमेल कर सकते हैं या Whatsapp कर सकते हैं। मेरे ईमेल एड्रेस और Whatsapp नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। धन्यवाद।